पूरे देश समेत बिहार के अलग अलग रेलवे स्टेशन से जब आप गुजरेंगे तो उस जगह की प्रसिद्ध उत्पादों की आउटलेट देखने को मिलेगी। भारतीय रेल के 728 रेलवे स्टेशनों को एक स्टेशन एक उत्पाद आउटलेट से जोड़ा गया है। इसी कड़ी में इस पायलट प्रोजेक्ट के तहत बिहार राज्य के 50 स्टेशनों को एक स्टेशन एक उत्पाद आउटलेट से कवर किया गया है। इसमें बिहार के सभी मंडलों के स्टेशन शामिल हैं। वोकल फॉर लोकल विजन को बढ़ावा देने और स्थानीय उत्पादों के लिए बेहतर बाजार उपलब्ध कराने के लिए एक स्टेशन एक उत्पाद की घोषणा की गई है। इससे पारंपरिक शिल्प और लघु उद्यमों के तहत अधिक से अधिक रोजगार सृजन किया जा सकता है। वन स्टेशन वन प्रोडक्ट योजना के जरिए स्थानीय कारीगरों, कुम्हारों, बुनकरों, जनजातियों के बेहतर कमाई और स्थानीय व्यापार को बढ़ावा देने के लिए हर स्टेशन पर एक आउटलेट खोला गया है, जहां स्थानीय लोग अपनी कारीगरी से बनाए गए सामानों को बेच सकते हैं। इस आउटलेट से उनको एक बेहतर बाजार मिलेगा, साथ ही सफ़र करने वाले यात्रियों को उस जगह की खास चीज़ों को खरीदने का मौका भी मिलेगा। इन OSOP केंद्रों पर स्थानीय कारीगरों द्वारा हाथ से निर्मित भगवान बुद्ध की मूर्तियां और अन्य कलाकृतियां, परिधान वस्तुएं, मधुबनी पेंटिंग, हाथ से निर्मित सजावटी सामान, हथकरघा उत्पाद, काला चावल जैसे स्थानीय कृषि उत्पाद, मिठाइयों, अचार जैसे स्थानीय खाद्य उत्पादों का प्रदर्शनी और बिक्री की जाती है। आपको बता दें कि बिहार के अलग अलग मंडलों के अलग अलग स्टेशनों पर इस OSOP आउटलेट को खोला गया है। दानापुर मंडल के आरा, बक्सर, दानापुर, फतुआ, जहानाबाद, किऊल, मोकामा, पाटलिपुत्र, पटना सिटी, पटना जंक्शन, राजेंद्र नगर, राजगीर, तो वहीं समस्तीपुर मंडल के समस्तीपुर, बापूधाम मोतिहारी, बेतिया, दरभंगा, रक्सौल, सहरसा, सकरी स्टेशन पर खोला गया है। इसके अलावा सोनपुर मंडल, पंडित दीनदयाल उपाध्याय मंडल और पूर्व रेलवे, पूर्वोत्तर रेलवे और पूर्वोत्तर सीमांत रेलवे के क्षेत्र अधिकार में पड़ने वाले बिहार राज्य के भागलपुर, जमालपुर, सुल्तानगंज समेत अलग अलग स्टेशनों पर OSOP केंद्र से स्थानीय लोगों को लाभ मिल रहा है। पटना से News18 के लिए सच्चिदानंद की रिपोर्ट।